Ismail Haniyeh की मौत की गुत्थी सुलझने का नाम ही नहीं ले रही है। आखिर Ismail haniyeh मारा कैसे गया, सवाल सभी तरफ यही है। ईरान इस पर चुप्पे साधे हुआ है, जांच की बात कह रहा है। आ, israel जो है वो किसी तरह से कुछ कहने को तैयार नहीं है। उसने अभी तक इस हत्या की बात को स्वीकार नहीं किया गया कि किसी तरह का हमला उनकी तरफ से किया गया या उनका इसमें हाथ है, वो भी चुप्पी साधे हुआ है। किस तरह से आगे बढ़ेगा, बातचीत करने के लिए मेरे साथ मेरे सहयोगी मयंक जुड़ गए हैं। मयंक, जिस तरह से हानिया की मौत हुई, अब तक वो गुत्थी सुलझी नहीं है। ईरान इस पर कुछ नहीं कह रहा है, वो चुप्पी साधे हुआ कह रहा है जांच होगी। मिसाइल की जहां तक बात आ रही है, कहा यह जा रहा है कि जिस इलाके में हनिया था वहां पर ईरान के बड़े डिफेंस के जो रिटायर्ड ऑफिसर्स थे उनके क्वार्टर थे, यानी कि बहुत सेफ जगह थी। ऐसे में हत्या की गुत्थी सुलझ नहीं रही है। आखिर क्या थ्योरी सामने आ रही है शुरुआती तौर पर हनिया के?
देखिए आपने बिल्कुल ठीक कहा। इसको लेके कई बड़ी सारी थ्योरीज आ रही हैं, जिसमें कई तो बहुत ही उलझी हुई हैं, जिसमें मैं आपको अभी एक लेटेस्ट बताना चाहूँगा।
हम्म हम्म
न्यूयॉर्क टाइम्स ने खबर छापी है। इस खबर के मुताबिक Ismail haniyeh जिस गेस्ट हाउस में रुके हुए थे तेहरान में, उसके अंदर दो महीने पहले से एक्सप्लोजिव प्लांट कर दिया गया था।
हम्म हम्म
ये बहुत ही चौंकाने वाला दावा जो है वो न्यूयॉर्क टाइम्स की तरफ से किया गया है कि कुछ सोर्सेस से कि जिस गेस्ट हाउस में Ismail haniyeh रुके हुए थे वहाँ पे पहले से ही मोसाद के एजेंट्स ने जो है वो एक्सप्लोजिव पहले से अंदर पहुँचा दिया था।
हम्म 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 हम्म
उन्हें पता था कि ये अगर राष्ट्रपति, ईरान के राष्ट्रपति की शपथ ग्रहण में शामिल होने आते हैं तो वो
तो क्या ईरान की नज़दीकी और हनिया जिस तरह से बहुत नज़दीक था, उसकी पॉलिसीज पर ईरान को बहुत विश्वास था, क्या लग रहा था कि बिल्कुल आने वाला है हनिया यहाँ पर?
हाँ।
सारे जो कहते हैं ना कि जब आप गुपचुप गुपचुप तरीके से रह रहा था, छिप के रह रहा था, यानी कहीं ना कहीं मुसाद को पता था कि सब कुछ होने वाला है।
बिल्कुल, बिल्कुल ठीक है आप कह रहे हो। असल में है ना ये जो Ismail haniyeh थे, ये इसके पहले भी दो तीन बार तेहरान जा चुके हैं और वो जब भी रुके तो वो इसी गेस्ट हाउस में रुके, ऐसा सोर्सेस के हवाले से पता चला है।
हम्म अच्छा। हम्म हम्म अच्छा।
तो मोसाद जो है वो पहले से ये जान रहा था कि अगर वो राष्ट्रपति के शपथ ग्रहण में शामिल होने आते हैं तो हो सकता है वो इसी गेस्ट हाउस में रुके।
हम्म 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 हम्म
इसको लेके दो महीने पहले से करीब जो है वो प्लानिंग शुरू हो गई थी कि अगर वहाँ आते हैं तो।
हम्म
लेकिन अब इसमें कई बड़े सवाल उठ रहे हैं। एक बड़ा सवाल ये उठ रहा है कि क्या हमास के भीतर किसी ने गद्दारी की?
हम्म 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 हम्म
ये एक बड़ा सवाल है। देखिए, ये तेहरान के गेस्ट हाउस में अगर आप कोई एक्सप्लोजिव प्लांट करते हैं तो इसमें निश्चित रूप से या तो ईरान के मिलिट्री या एडमिनिस्ट्रेशन में अंदर से कोई इसमें शामिल था और यस, या फिर क्या जिसे हम कहा जा रहा है सोशल मीडिया में कि क्या हमास का कोई गद्दार जो है वो इस हनिया की मौत के पीछे है, क्योंकि ऐसी कई सारी चीज़ें हैं जो बहुत रहस्यमय हैं।
हम्म बिल्कुल, हाँ। हम्म हम्म यानी हम अंदर खाने कुछ ना कुछ सबोटाज करने। हम्म
आप देखिए कि जिस तरह से गेस्ट हाउस पे हमला हुआ, वहाँ पे रडार्स लगे हुए हैं, वहाँ पे एंटी मिसाइल सिस्टम्स लगे हुए हैं, यानी कि अगर ये बहुत ही सेफ जोन था जहाँ पे Ismail haniyeh रुके हुए थे, अगर यहाँ पे किसी भी मिसाइल से हमला होता तो ईरान का जो मिसाइल डिफेंस सिस्टम है वो उसको तुरंत तबाह कर देता, वहाँ जो राडार्स हैं वो उसको कैच करते, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ।
हम्म हम्म हम्म। हाँ। हम्म। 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 हम्म।
वहाँ पे अचानक से बहुत बड़ा धमाका होता है।
हम्म।
अब तक ये साफ नहीं है कि ये मिसाइल अटैक था।
अच्छा, ईरान ने इस पे भी चुप्पी साधी हुई है कि किसी तरह की कोई गाइडेड मिसाइल थी जो वहां पर जाके गिरी है। मतलब आप समझिए कि इतनी बड़ी हत्या हो गई है, चारों तरफ हाहाकार मचा हुआ है, युद्ध जैसी स्थिति बन गई है, लेकिन ईरान फिर भी चुप है।
बिल्कुल, बिल्कुल। और सिर्फ ईरान ही नहीं, अब तो हमास भी ये कह रहा है कि वो इंतज़ार कर रहा है इस बात का कि ईरान की तरफ से इस पूरे मामले की जांच हो रही है और क्या रिपोर्ट सामने आती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो अब इसमें जहाँ तक हमले की बात है तो इसमें दो तीन थ्योरीज है कि पहले हमने चर्चा की थी कि आ रहा है कि भाई इन्हें एफ थर्टी फाइव जो फाइटर प्लेन है अमेरिका का, उसकी किसी मिसाइल के थ्रू इनको मारा गया या फिर कोई ड्रोन से गाइडेड मिसाइल थी उससे हमला किया गया।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन इसकी संभावनाएं बहुत कम है नीलू, क्योंकि ये जिस एरिया में हमला हुआ है वहाँ पर ये दोनों चीज़ थोड़ी सी मुश्किल है कि ईरान की राजधानी तेहरान में कोई मिसाइल अंदर तक ट्रेवल करके आ जाती है और ईरान को पता ना चले, राडार्स कैच ना करे, एंटी मिसाइल सिस्टम काम ना करे, ये तो रहस्यमय है।
हम्म। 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 बिल्कुल, देखिए सबसे बड़ा सवाल अब भी यही बना हुआ है कि ऐसे सिक्योरिटी जोन में और खास तौर पर हनिया जिस तरह से अपने आसपास पूरी सिक्योरिटी लेकर चलता था, वो ईरान का गेस्ट था, इतनी बड़ी चूक कैसे हो गई। लेकिन सबसे बड़ा सवाल मयंक यही है कि चूंकि अब ये मौत की गुत्थी है, इसको सुलझाने की पूरी तरह से कोशिश की जा रही है। सभी देश अभी अपने आप को बिल्कुल थामे हुए चल रहे हैं कि जांच की बात आ जाएगी, क्योंकि देखिए अभी खमैनी को भी मैंने देखा, उन्होंने कहा कि खून का बदला खून से लिया जाएगा।
बिल्कुल, बिल्कुल।
मस्जिद के ऊपर लाल कलर का एक झंडा भी लगा दिया गया है, यानी कहीं ना कहीं ईरान की तरफ से संदेश दे दिया गया है कि इसको आप हल्के में नहीं ले, ईरान पूरी तरह से हमास के साथ है।
देखिए, आप देखें अगर पिछले तीन दिनों में तीन बड़े दुश्मनों को Israel ने जो है ख़त्म कर दिया है।
हम्म।
Ismail haniyeh के पे अटैक हुआ, उनकी मौत हो गई।
हम्म। हम्म।
उसके बाद मोहम्मद दाइफ जो कि हमास के मिलिट्री चीफ थे, कहा गया कि कल जो है उनकी हत्या की गई है, उनके ऊपर अटैक हुआ, उनकी मौत हो गई है।
हम्म। हम्म। हाँ, बिल्कुल। हम्म।
अब एक याह्या सिनवर एक तीसरे नेता हैं हमास के, जो पिछले साल जब अक्टूबर में Israel पर हमला हुआ उसमें जो तीन बड़े लोग शामिल थे, उसमें जब तीसरे नेता एक बचे हुए हैं उनका नाम है याह्या सिनवर।
हम्म। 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 हम्म।
तो अब ये ऐसा कहा जा रहा है कि हो सकता है Israel उनको भी निशाना बना दे।
हाँ। हम्म।
और एक दूसरी चर्चा बहुत ज़्यादा है कि भाई अब Ismail haniyeh के बाद अगला हमास का चीफ कौन होगा, तो एक नाम जो है वो सामने आ रहा है, वो खालिद मशाल जो है, इनका नाम सामने आ रहा है।
हम्म। कौन? हम्म। हम्म।
ये हमास के बड़े नेता हैं और इनका ये सबसे ज़्यादा पॉपुलर तब हुए थे जब उन्नीस सौ सत्तानवे में एक बार मोसाद की तरफ से जॉर्डन पे, इन पे जॉर्डन पे थे ये, इन पे हमला किया गया था और इनके इन्हें जहरीला इंजेक्शन लगाकर मारने की कोशिश की गई थी उस समय।
हम्म। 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 फिर भी।
हाँ, लेकिन वो बच गए थे उस हमले में।
हम्म।
उसके बाद से बड़े पॉपुलर हो गए और अब ये जो है सेकंड सबसे पॉपुलर नेता माने जाते हैं हानिया के बाद।
हम्म। हानिया के बाद। हाँ।
तो अब ऐसा माना जा रहा है कि खालिद मशाल जो है ये अगले चीफ हो सकते हैं। और जैसा आप कह रही हैं कि अब जो लेबनान, ईरान, हमास और hezbollah, ये सब मिलके हो सकता है कि आप
हम्म। हम्म। और कल जिस तरह से खबर भी आई है कि आ, जो hezbollah है उसने काफी ज्यादा रॉकेट दागे हैं शायद Israel पर।
रॉकेट, बिल्कुल बिल्कुल, हाँ,
कहा, हालांकि Israel का कहना है कि बहुत ज्यादा नुकसान नहीं हुआ, लेकिन पूरी तरह से अटैकिंग मोड पे है इस वक्त hezbollah.
कुछ कुछ ही घंटे के अंदर जो है वो 60 से ज़्यादा रॉकेट्स जो है Israel पे फायर किए गए। तो अब ये पूरा जो मामला है ये एक बड़ा रूप लेता जा रहा है।
हम्म
अब बस देखने की बात ये है कि क्या ये किसी जंग की तरफ जाता है या इसका कोई और सॉल्यूशन निकल के आता है।
हम्म हम्म
तो अभी मामला जो है मिडिल ईस्ट में और काफ़ी ज़्यादा टेंस्ड हो गया है।
हम्म और चूंकि अमेरिका का रुख भी इस पे स्पष्ट कर लेना चाहेंगे, क्योंकि देखिए वहां पर राष्ट्रपति चुनाव होने हैं और रिपब्लिकन और डेमोक्रेटिक पार्टी दोनों अपने तरीके से इसको किस किस तरह से देखती है। हालांकि अगर कमला हैरिस की बात की जाए जो राष्ट्रपति चुनाव में प्रत्याशी बनाई गई है डेमोक्रेटिक पार्टी की तरफ से, उनका ये कहना है कि वो कोशिश भी अपनी तरफ से कर रही थी कि सब कुछ शांत रहे, किसी तरह से हमास और बातचीत हो Israel से, लेकिन अब वैसा कुछ लग नहीं रहा है।
बिल्कुल
तो आप अमेरिका के पॉलिटिक्स पर भी इसका कितना असर और अमेरिका पर भी कितना दबाव आप देखते हैं इस इंसिडेंट के हनिया की मौत के बाद?
बिल्कुल बिल्कुल, आप ठीक कह रही हैं, चाहे जो बाइडन रहे हों या फिर कमला हैरिस हो, इनका अ, उतना हार्ड स्टैंड नहीं है जितना कि ट्रंप का है।
हम्म हम्म
अमेरिका हमेशा से जो है वो Israel के साथ रहा है, लेकिन अगर हम ट्रंप और जो बाइडन या ट्रंप और कमला हैरिस के आपस में तुलना करें तो इसमें ट्रंप जो है वो ज़्यादा एग्रेसिव रहे हैं हमेशा फ़िलिस्तीन के खिलाफ, हमास के खिलाफ, hezbollah के खिलाफ।
हाँ।
तो अब ये बड़ा देखने की बात है कि अमेरिका के चुनाव का क्या नतीजा सामने आता है, उससे बहुत कुछ इस पूरे मिडिल ईस्ट का जो फेट है वो उसका भविष्य जो है वो डिसाइड होने जा रहा है।
चलिए, तो हानिया की मौत की गुत्थी जो है अभी सुलझना बाकी है और इस गुत्थी पर हमारी भी नजर रहेगी और मध्य पूर्व में जिस तरह के हालात बन रहे हैं उस पर भी लगातार हम नजर बनाए हुए हैं। हमारे साथ लगातार आप जुड़े रहिए।